भक्ति, भजन और प्रवचन के अद्बुद संगम में डूबने के लिए सब्सक्राइब करें आस्था टिवी के यूट्यूब चैनल को और ताज़ा अपडेट के लिए बेल आईगॉन पर क्लिक करना ना भूलें अपने जो अवगुन हैं उनको प्रदर्शन नहीं करना चाहिए कि हमें ज़्यादा क्रोध आ जाता है हमारे सामने ऐसी बात मत करना हम बड़े क्रोधी किसम के इंसान है वो उनकी नीचता दिखाई पड़ती है क्रोध तो वश में होना चाहिए आपका खुद का अपना प्रशनता है शांती है अगर मैं आपसे कहूं आट गंटे प्रशन में रहिए आप रह सकते हैं लेकिन मैं कहूं आट गंटे क्रोध में रहिए आप नहीं रह सकते हैं जब तक आपको याद रहेगा तब तक आप क् बुलाया जाता है, यह आपका है नहीं, आपकी प्रशनता है, आपका जो कुछ भगवान ने दिये वो शांती है, अब क्रोध का रेगुलेटर आपके हाथ में होना चाहिए, कितना चलना चाहिए, कितना कम करना चाहिए, अब जिसका क्रोध का रेगुलेटर अपने हाथ में दूसरों के हाथ में डाल रखा है आपकी गाड़ी आपको चला रहे है कि कोई और चला रहे है कौन चला रहे है नहीं भगवान में तो आपको दे रखी भगवान तो चला ही रहे हैं तभी तो आप चला रहे हैं अपनी गाड़ी लेकिन हम अपनी गाड़ी खुद भगवान के किरपास से ना चला कर दूर उसका रिमोट कंट्रोल दे देते है अभी खुद घर में सज धचके तयार होकर जा रहे थे अपनी पसंद के कपड़े पहने अपना ही सब कुछ कर बस सीसे में देख ले तसली मिल गई अब बड़े सुंदर लग रहे बाहर जाती किसी ने कह दे क् हो संतु श्टोकर आये थी सीसे के सामने खड़े ओकर गंटे पर से और उसने कह दिया तो सब बेकार जरूर अच्छे नहीं लग रहे है हो गी अप्रशनता हो गया दुख किसके कंट्रोल में चल रहे है आप अपने में या दूसरे के में किसी ने थोड़ा कुछ कहा लेकिन और खुद को तसलिने जब तक दूसरा ना कर दे प्रशनता हमें अपने से नहीं है तो क्रोध का कितना रैगुलेटर जैसे माताएं गैस को बंद कर देती हैं फिर फुल कर देती फिर लो कर देती हैं हाथ में होता है न मियाओं के कितना आग जलानी कितना कम करनी उसी तरह क क्रोध भी आना चे कितना क्रोध करें कितना कम करें